इस वक्तर मौझूद हैं देवली इलाके में और यहां पर आपको तस्विर दिखाएं तो मनिश शोदिया यहां लोग के बीच में पहुंचे हैं पद्यातर का तीसरा दिन है और देखें जब यहां पहुंचे हैं तो लोग उनसे मिलने के लिए किस तरीके से कतार लगाए यह आपसे पूछाँ कैसे देखने से आत्रागों बहुत अच्छा लगारा देखके मेरे फैबरेट हैं यह बहुत ज्यादा मुझे बहुत पसंद है क्या है ऐसे ही अपनी अपनी चॉइस है नहीं बच्चों कि शिक्षा मंत्री हैं होने भी जाहिए कोई बात ने हैं और भी व तो सही बेजा गलत बेजा नाई मुझे इस चीज के बारे में नहीं बोलूँगी लेकिन मेरे हिसाफ से बहुत गलत बेजा गया नहीं बेजना चाहिए था नहीं और भी लोगों से बात करेंगे इधर किन से मेले आप अभी अभी मनीश तो दिया जी क्या लेगा इनकी आत्रा कि बाजी जाने हम नहीं जानते हैं तो बहुत अच्छा रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेंगा अगे तक प्यात्रगा फायदा होगा कुछ हां कि उनके दर्सन मिले करने के लिए और के चाहिए हमको सबसे बड़ी बात तो यह आए तो बता पैदल पैदल आ रहा है और कि बच्चे कौन से जानते हैं मैंने शिश हो दिया थे हां मिले आप इंते भी हां क्या अच्छा लगता है अच्छा लगता है अच्छा काम किया है और आगे भी करते रहेंगे वो काम बीजेपी वालों के तमाचे लगे हैं इस चीछ के कुछ नहीं मिला फिर भी जेल में डालने हैं यह जवर इस ती डालने हैं नहीं डालने ज़े ऐसे आदमी बच्चों का कितना नुक्सान हुआ है इसकी भरपाई कैसे होईगी चुनाव आने वाले हैं चुनाव में तो यह देखो क्या होता है यही आएंगे बिल्कुल यही आएंगे जो काम अच्छा करेगा वही आएगा तो यह देखिए लोग हैं जो मनीश शुषिद्या से मिले औ और आपको तस्वीर दिखाते हैं लगातार जो हैं लोगों से मिल रहे हैं 9 अगस्त को मनीश शुषिद्या को जमानत मिली थी 17 महीने बाद आपको बताएं कि 26 फरवरी 2023 को मनीश शुषिद्या को आपकारी मामले में गिरफतार किया गया था सिब्याइब द्वारा फिर नौमार्च को इड़ी द्वारा फिर 17 महीने बाद जमानत मिली है तो में शुषिद्या आप अप लोग मिलें भी बढ़ बढ़े हैं मिले तो पहले से फाइदा है फाइदा उनको पब्लिक चाहती है बिल्कुल चाहती है जेल तो गांधी जी भ कुछ भी बोले वह तो अदालत फैसला करेंगी ना यह जो अदालत करेंगी वो करेंगी तो कोई ने कोई नि पूछे आप लोगों ठीक हो मैं न ठीक है तो तमाम लोग हैं और फिर से दिखाते हैं यहां पर देखिए मनी शिशोदिया लगातार लोगों से मिल रहे हैं और उपर से दिखेंगे आप फूल माला यह वगरा भी जो है को आउपर से फैके जा रहे ही है और मुनिश शिशोदिया जो है लगातार लोगों से बातचीत यहां पर कर रहे हैं और यह उनकी पधियात्रा का तीसरा तीन है प्लिश्वी कुछित के साथ जिए बाढ़ी में बा